फेलो बच्चो इस वीडियो में हम लोग पार्ट नौ विसेसर के बारे में पढ़ेंगे विसेसर याने की एड्सेक्टिव तो आईए सुरुवात करते हैं यहां पर लिखा हुआ है निर्म ने लिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए ठीक है यहां चत्र बना हुआ है चत्र तो हमने यहां देखा कि यह जो यहां पर लाल है वो लाल सब्द से लिखा है पतला भी लाल से लिखा है अच्छी भी लाल से लिखा है और यहां मोटा भी लाल से लिखा हुआ है तो इससे क्या पता चलता है कि और आगे भी दिया हुआ है कि यह घर सुन्दर है हां और यहा वाक्यों में लाल सब्द से सेब की विशेस्ता पता चलती है इसी तरह पतला सब्द से आदमे की अच्छी सब्द लड़की की मोटा सब्द लड़की की सुन्दर्द सब्द से बच्चों की विशेस्ता प्रकट हो रही है अता यह सब्द विशेस्ता है मतलब कि अभी हम लोग रंग से लिखा हुआ था सुन्दर अच्छे उपल सेब लाल सेब अच्छी लड़की मोटा लड़का लिखा हुआ था ये सब क्या हैं विशेस्ता होते हैं विशेस्ता के तो ये विशेस्ता बताते हैं इन्हीं को विशेस्ट कहते हैं ठीक है आगे देखिए आगे हैं अब हम कि लोग विशेसण की परिवासा देखते हैं तो संग्य या सरुनाम सब्दों की विशेसथा बताने वाद विशेसण कहलते हैं ऐसे अशियस्ध कहलते से किछ सब्दों से संग्या या सरुनाम का गुड़ पता जैसे अच्छा बुरा सुंदर चोटा बड़ा इस तरह से कुछ विशेशर सब्दों से किसी वस्तु की मातरा पता चलती है थोड़ा बहुत अधिक कम आदी कुछ विशेशर सब्दों से संग्या सरनाम की संख्या का पता चलता है तो जैसे तीन पांच सो हजार लाक आदी यह पर दिया हुए पाठ का सार तो विशेशर सब्द किसी व्यक्ति वस्तु स्थान आदी विशेशता को प्रकट करते हैं जैसे संग्या संग्या परिभासा क्या होती है किसी व्यक्ति वस्तु स्थान के नाम को संग्या कहते है तो विशेशर सब्द क्या होगा व्यक्ति वस्त काई दिया हुआ है उत्तरपा निसान लगाई यह राकेज बाहुत मेहंदी इस वाकिया सब्सक्राइम कौनसा है विष्षड क्या है मेहंदी ठीक है तो कि अला यहां इस वाकिया में रच्छक क्या है विष्षड है यहां निया गुलाबी फ्रापएंड़ इस इसमें विशेशन सब जो कौन सा है तो गुलाबी है जिने प्रस्नों के उत्तर दीजिए विशेशन किसे कहते हैं इसी परिभासा आपको अपने बुक से देखके लिखनी है फिर है कि विशेशन कौन कौन से स्थाय बताते हैं विशेशन गुड दोस मात्रा संख्या अधी बत एक क्या है विशेशड है कच्चा क्या है विशेशड होगा प्यारा क्या है विशेशड दूद क्या है संग्या रसीला क्या है विशेशड आम क्या है संग्या चीनी क्या है संग्या फीका क्या है विशेशड है केला संग्या पैंसल भी संग्या कमजोर विशेशड है नुकी की संगे सब्दों के तीं टीं जॉसिय सन्न लीखी इधारन देखी दूझ कैसा होता है तूझ मीठा फिका अ пис polsku to beSerial की काल होता हॉता है न जंगल में रहता है तो इस तहरीक़े से लिखना है कि उसके बाद आया कि निम्लिखित वाक्यों में सब चाड़ कर लिखिए कि विसेशड क्या है तीन लंबे मेरे पिता दी लंबे लंबे चतुर सुन्दर मेहंदी ठीक है इस तरीके में यहां पर कुछ पर लिखना है आगे भी है कि शुर्वत में देगे विसेशड़ो सरी किस्थान भरिये विदेश जैन्जवले दल में सदसे थे ठीक है केले मीठे होते हैं पके केले मीठे होते हैं मेरे माता जी काफी लंबी है राम सिंग एक वीर सिपाही था मेरा नया कोड बहुत बहुत क्या होगा यहां पर बहुत मुलायम है चाय बहुत गरम है विदेश जैन्वले दल में दस सदसे थे ठीक है आगे देखिए प्रस्न साथ दिया है यहां पर लिखी वाक्यूम विसेशा सब्दों पर गोला लगाईए बाग में रंग भी रंगे फूल खिले थे चारो सुंगदित हावा दो रहे थी लाल लर फूलों की क्यारिया बनी होई थी बाग के बीचों बीच एक प्यारा ज़रना था ज़रने के पासी मधूर संगी सुनाई दे रही थी ठीक है तुछ सरी के से हमने यहां पर देखा कि इन वाक्यूम में विसेशा पर गोला लगा देखिए संग्या अब इससर अब देखिए काला है तो काला क्या कर इससर हो जाएगा ठीक है बाल क्या है संग्या हो जाएगा ठीक है चीनी है यहां पर संग्या है और ऐसे ही देखिए और जो भी सब्द आपको यहां पर मिले और दल संग्या हो जाएगा ठीक है इसी तर से आपको जूस कर किसमे फिल करना है और आपका यह पाड़ जो है यह पूरा हो गया धन्यमाद